हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारा यूट्यूब चैनल Ghar Ki Rasoi and tips and blog में। तो आज हम बनाएँगे मक्के की रोटी एकदम आसान तरीके से। इस तरीका से कोई भी बिगनर्स रोटी बना सकता है, जिसको नहीं आता है बनाने वो भी आसानी से। तो इसके लिए हम दो कटोरी मक्के की आटा लिए हैं, इसको छान लेंगे छन्नी से। इस तरह से आप देख सकते हैं, एक कटोरी छान लिए हैं। अब हम दूसरा कटोरी भी डालकर छान लेते हैं। सिर्फ मक्के की आटा है फ्रेंड, इसमें हम कोई चीज़ नहीं मिक्स किए हैं। आप देख सकते हैं दो कटोरी मक्के के आटा ले लिए हैं। इस तरह से छन्नी से छान लिए हैं, देख सकते हैं आप। अब हम एक कटोरी लिए हैं, जिस कटोरी से मक्के का आटा लिए हैं उसी से हम पानी डालेंगे एक कटोरी और थोड़ा सा लगभग सवा कप पानी डालकर बॉईल करेंगे। आप देख सकते हैं पानी में उबाल आ गया है, अब बंद कर दिए हैं। अब हम उबाले हुए पानी को मक्के के आटा में डालेंगे और चम्मच की सहायता से मिलाएँगे। इस तरह से आप देख सकते हैं। अब मक्के की रोटी बनाना हुआ आसान फ्रेंड, एकदम फूले फूले सॉफ्ट मुलायम रोटी बनेगा। आप देख सकते हैं इस तरह से हम सारे पानी को डाल लिए हैं। ढककर 10 मिनट रेस्ट के लिए रखे हैं। 10 मिनट हो गया है। अब हम हाथों से मसलते हुए डो तैयार करेंगे। एकदम चिकना सॉफ्ट डो, गेहूँ के आटा जैसा आप देख सकते हैं। इस तरह से हाथों से तरहत्थी से मसलते हुए पाँच सात मिनट तक मसलेंगे इसको अच्छी तरह से। एकदम चिकना डो तैयार करेंगे गेहूँ के आटे जैसा। एकदम सॉफ्ट टेस्टी मुलायम रोटी बनकर तैयार होगा मक्के का। आप देख सकते हैं इस तरह इस तरह से मसलते हुए डो तैयार करेंगे। अगर डो थोड़ा ज़्यादा लूज लगेगा तो आप एक दो चम्मच आटा और डाल सकते हैं मक्के के आटा। इस तरह से मसलते हुए चिकना करेंगे पाँच सात मिनट तक। पाँच सात मिनट हो गया है। अब हम हल्का सा ऑयल लगाकर मिला लेंगे। इस तरह से आप देख सकते हैं परफेक्ट डो तैयार हो गया है, एकदम चिकना मुलायम सॉफ्ट गेहूँ के आटे जैसा आप देख सकते हैं। तो अब हाथ को हम साफ कर लेते हैं।
हाथ साफ कर लिए हैं। तो चलिए अब पेड़े बना लेते हैं। इस तरह से इतना आटा में हम पाँच पेड़े बनाएँगे रोटी के लिए। आप देख सकते हैं कितना चिकना पेड़ा बन रहा है, एकदम भी क्रैक नहीं आ रहा है। हाथ में हल्का सा ऑयल लगाकर सारे डो से हम पेड़ा तैयार कर लेंगे। इतने आटा में हम पाँच पेड़ा तैयार करेंगे। आप देख सकते हैं कितने अच्छे पेड़े बनकर तैयार हो रहा है, एकदम भी क्रैक नहीं है। आप देख सकते हैं हम सारे डो से पेड़ा बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो चलिए अब हम रोटी बेलते हैं। इस तरह से हल्का सूखा मक्के के आटा लगा लेंगे चौकी के ऊपर और इस तरह से सूखा आटा लगाकर बेलेंगे आसानी से, चौकी को घुमाते हुए इस तरह इस तरह से। आप देख सकते हैं कितने आसानी से बेल रहा है। आप देख सकते हैं रोटी हमारा तैयार हो गया है। इधर तवा को हम पहले से गर्म होने के लिए रखे थे। रोटी डाल दिए हैं तवा में, दो तीन मिनट तक सेकने देंगे हाई फ्लेम में। दो तीन मिनट तक सिक गया है। अब हम कलछी की सहायता से पलट दिए हैं, आप देख सकते हैं। अब इस तरफ भी तीन चार मिनट पकने देंगे। तब तक हम दूसरा रोटी को थोड़ा फैला बेल कर तैयार कर लेते हैं। उसी तरह से अलट पलट कर सेकने देंगे। देख लेंगे इस तरह से उठा के अच्छी तरह से सिक जाएगा। तो अब हम जाली में फुलाएंगे। आप डायरेक्ट भी फुला सकते हैं गैस के ऊपर रखकर। हम जाली के ऊपर रख दिए हैं इस तरह से। आप देख सकते हैं कितने अच्छे रोटी फूल रहे हैं। तो एक रोटी बनकर तैयार हो गया है फ्रेंड। अलट पलट कर अच्छी तरह से सेक लेंगे।
तो रोटी हमारा तैयार हो गया है। तवा को रख दिए हैं। आप देख सकते हैं कितना अच्छे रोटी तैयार हुआ है। अब हम दूसरा रोटी भी बेल कर तैयार कर लिए हैं, इसको भी डाल देते हैं। दो मिनट तक सेकने देते हैं। रोटी को हॉटकेस में रख दिए हैं क्योंकि गर्म रहेगा। दो मिनट तक सिक गया है। अब हम पलट दिए हैं कलछी की सहायता से। आप देख सकते हैं एक साइड से अच्छी तरह पक गया है। तो हम इस तरह से डायरेक्ट गैस में भी रख सकते हैं फुलाने के लिए रोटी को अलट पलट कर चिमटी की सहायता से। आप देख सकते हैं इस तरह से। अगर आपके पास जाली ना हो तो आप इस तरह से फुला सकते हैं। दूसरा रोटी भी तैयार हो गया है तो हम तीसरा भी तैयार कर लेते हैं उसी तरह से। वाह, आप देख सकते हैं कितने अच्छे रोटी फूल रहे हैं। एकदम फूला सॉफ्ट मुलायम रोटी बन रहा है फ्रेंड। आप इस तरह से ज़रूर ट्राई कीजिएगा मक्के की रोटी। एकदम आसान तरीका है, इस तरीके से कोई भी मक्के की रोटी बना सकता है। सिर्फ मक्के के आटा का रोटी है फ्रेंड, इसमें हम कोई आटा मिक्स नहीं किए हैं, ना गेहूं का आटा और नहीं बेसन। सिर्फ मक्के की आटे का इतना अच्छा रोटी बन रहा है, एकदम सॉफ्ट। तो हम सारे रोटी बनाकर तैयार कर लिए हैं, आप देख सकते हैं। अब हम इसमें देसी घी लगा लेंगे इस तरह से। वाह, आप देख सकते हैं कितने अच्छे रोटी देखने में भी लग रहे हैं। इसी तरह से हम सारे रोटी में घी लगाकर तैयार कर लेंगे। आप देख सकते हैं इस तरह से। हम सारे रोटी में घी लगा लिए हैं। तो चलिए सर्व करते हैं। सरसों के साग लिए हैं। सरसों के साग में एक चम्मच घी डाल दिए हैं।
सरसों के साग और मक्के की रोटी और हरे धनिया की चटनी के साथ सर्व करेंगे। एकदम स्वादिष्ट रेसिपी एवं healthy. आप देख सकते हैं कितने अच्छे रोटी देखने में भी लग रहा है फ्रेंड। जितना अच्छा देखने में लग रहा है, उससे भी कहीं ज़्यादा खाने में स्वादिष्ट है। आप देख सकते हैं सरसों के साग भी कितने अच्छे लग रहे हैं देखने में। सर्व करते समय एक चम्मच घी ऊपर से डाल दीजिए सरसों के साग में तो और भी स्वादिष्ट लगता है। तो आप इस मेथड से सरसों के साग और मक्के की रोटी ज़रूर बनाइएगा फ्रेंड। इस तरह के नए नए वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलें, ताकि कोई भी नए वीडियो अपलोड करने से सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन आए। इस तरह की नए नए रेसिपी देखने के लिए। Thanks for watching. मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।